आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं सीधा सीधा हम लोग रिटर्न के साथ। टू इयर्स की बात करेंगे 689% का रिटर्न, थ्री इयर्स में 384% का रिटर्न एंड वन ईयर में 199% का रिटर्न। हर एक टाइम फ्रेम में आपको काफ़ी बेहतरीन रिटर्न नज़र आ रहे होंगे इस कंपनी के। बढ़ेंगे वीडियो में आगे की तरफ और जानेंगे आज के कंपनी के बारे में और साथ ही साथ कंपनी क्या करती है एंड बाकी डिटेल्स भी। आज की जो कंपनी है वो है आपके polyplex. ये कंपनी आपके प्लास्टिक फिल्म्स मैन्युफैक्चर करती है और अराउंड इनको 33 इयर्स का एक्सपीरियंस है सेम फील्ड में। नेक्स्ट यहाँ देखें तो इनका हाई लेवल ऑफ एक्सपर्टीज रहा है इन पीईटी फिल्म प्रोडक्शन और इनके काफ़ी बेहतरीन आर एन डी हाउसेज भी नज़र आएंगे आपको। ये आपके नंबर वन है, आप यहाँ देख सकते हैं बीओपीटी फिल्म प्रोडक्शन में इन साउथ ईस्ट एशिया और यहाँ से ये डिफरेंट आपके रीजन्स में ये प्रोवाइड करते हुए नजर आते हैं अपने प्रोडक्ट। सेवेंथ नंबर पे ये आते हैं as a global BOPT film sorry BOPT thin film provider के तौर पे और यहाँ से ये लार्ज कैपेसिटी प्रोड्यूस करते हैं और यहाँ से ये आपको जितने भी अपने प्रोडक्ट है वो प्रोवाइड करते हुए नज़र आते हैं। 75 कंट्रीज़ में अभी तक का इनका रीच रहा है और वहीं 1950 के आसपास इनके पास कस्टमर्स भी अवेलेबल हैं इन ग्लोबल बेसिस। नेक्स्ट यहाँ पे बात करें इसके जर्नी के ऊपर तो यहाँ से आपको कुछ चीज़ें नज़र आएंगी जैसे कि नंबर्स ऑफ इन्होंने जो प्रोडक्ट लॉन्च किए हैं मार्केट में उन सब के ऊपर। तो इनका जो 1988 की बात करें तो PCL first thin BOPT film line इन्होंने स्टार्ट किया था खातिमा में, इंडिया में। 1996 और 97 की बात करें तो फर्स्ट रेजिन प्लांट और आपकी एक्सपेंशन किया था इन्होंने, जो प्रीवियस इन्होंने प्लांट ओपन किए थे उसकी कैपेसिटी को। 2002 की बात करेंगे फर्स्ट मेटेरियलाइजर इन खातिमा। उसके बाद 2003 में इन्होंने first and second thin BOPT film line open किया अपना थाईलैंड में। 2004 की बात करेंगे public listing of PTL added resin capacity in Thailand. उसके बाद 2006 में आपको first thin BOPT film line open होते हुए नजर आए होंगे टर्की में। नेक्स्ट यहाँ पे एक्विजिशन इन्होंने किया था of Spectrum Market INC for warehousing और distribution of Polyplex product in USA. तो यहाँ से इनकी एक्विजिशन हुए थे और यहाँ से ये अपने जो polyplex प्रोडक्ट रहे हैं वो यहाँ पे <clears throat> सॉरी वो यहाँ पे इन्होंने आप कह सकते हैं कि प्रोड्यूस करना और लोगों तक पहुंचाना स्टार्ट किया यूएसए में। फर्स्ट इन्होंने सिलिकॉन कोटिंग लाइन भी ओपन की खातिमा में। उसके बाद इन्होंने कैपेसिटी ऐड किया था रेजिन का टर्की में। 2006 की बात करें, हाँ 2006 की बात करेंगे तो first extrusion coating line open किया इन्होंने थाईलैंड में। वैसे ही एक्सपैंड किया इन्होंने थीन बीओपीटी फिल्म जो था जिसका काम चल रहा था वो टर्की में वापस इन्होंने एक्सपैंड किया। 2010 की बात करेंगे first BOPP and new BOPT film line in Bajpur. तो यहाँ से ये इन्होंने इंडिया में अपने न्यू मैन्युफैक्चरिंग प्लांट ओपन किए हैं बाजपुर में और सीपीपी लाइन इन थाईलैंड।
2012 में आप देखेंगे first silicone coating line start किया इन्होंने थाईलैंड में। अगेन आप 2013 की बात करें तो स्टार्ट किया इन्होंने मैन्युफैक्चरिंग इन डिकाटोर, ये आपके यूएसए में, और thick BOPP film line along with resin capacity and blown film line in Thailand. उसके बाद इन्होंने कुछ और एक्सपेंशन किए, वो आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इसी तरीके से इनके धीरे धीरे करके इन्होंने अपने बिजनेस को और ज़्यादा एक्सपैंड किया है। अभी अगर हम लोग ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री की बात करें तो new PET film line and O L S, sorry, O L C का इनका प्लान है ओपन करने का यूएसए में। तो आने वाले टाइम में भी आपको इसमें और एक्सपेंशन देखने को मिल सकते हैं। तो कंपनी अभी तक फिलहाल काफ़ी बेहतरीन परफॉर्म कर रही है अपने बिजनेस सेगमेंट में, अपने बिजनेस पोर्टफोलियो में। हर बार आपको कुछ नई चीज़ें ऐड ऑन करती हुई नजर आई है हर साल। अब यहाँ से अगर बात करें तो इनकी जो ग्लोबल बेसिस पे लीडरशिप रही है वो आपकी या तो आप कह सकते हैं ऑन शोर हो, ऑफ शोर हो या फिर नियर शोर मैन्युफैक्चरिंग प्लांट्स हो। सेवन मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ हैं इनके in five different countries with multiple number of warehouses और जितने भी इनके वर्ल्ड वाइड ऑफिसेज हैं। नेक्स्ट यहाँ पे ये आपके सेवेंथ नंबर पे polyplex आते हैं। अपने जितने भी इनके आप कह सकते हैं कॉम्पिटिटर हैं उनमें से ये सेवेंथ नंबर पे आपको नजर आ रहे हैं इन थिन पीटी फिल्म बनाते हुए, और वहीं second non China in thin PET film बनाते हुए पोस्ट यूएस, तो यूएस के बाद आपको ये नजर आएंगे। साथ ही इनका ग्लोबल फुटप्रिंट्स अवेलेबल है और आपको देखने को मिला ही होगा कि किस तरीके से इन्होंने अभी तक अपने जो बिजनेस है एक्सपैंड किया है। साथ ही बात करें इनके ग्लोबल प्रेजेंस के ऊपर तो यहाँ आपको नजर आएंगे operating company wise breakup of sales. तो यहाँ पे आपके जो ऑपरेटिंग रहे हैं, जो ऑपरेशंस रहे हैं इनके, वो किस तरीके से आपको कितने परसेंटेज का सेल्स में ब्रेकअप रहा है इनका, या फिर आप कह सकते हैं कितना हिस्सेदारी रहा है इनका। तो सबसे ज़्यादा जो नंबर्स रहे हैं वो आपके polyplex यूएसए के हैं, उसके बाद polyplex इंडिया के हैं 23%। नेक्स्ट बात करें polyplex थाईलैंड के हैं 18%, polyplex टर्की से इनके 17% का सेल्स जनरेट होता है, polyplex इंडोनेशिया से 11% एंड अदर की बात करें तो वहाँ से ओनली 5%। उसके साथ ही जो इनके बिजनेस सेगमेंट रहे हैं वो उनमें कितना कितना आपका परसेंटेज रहा है, तो सबसे ज़्यादा जो इनके ब्रेक जो सेल्स जनरेट होते हैं बिजनेस से वो है थिन पीटी फिल्म 56%, 14% कोटेड फिल्म से, ओपीपी से eight percent, sorry nine percent, thick PET film की बात करें तो 6%, सीपीपी और ब्लोन पीपीपी की बात करें तो 4%। वहीं चिप्स की बात करें 5%, अदर सेल्स जो रहे हैं इनके 4% और अदर स्पेशलिटी जो है वो आपके 2%। तो यहाँ हमने देखा सबसे ज़्यादा और सबसे बेहतरीन आपको थिन पीटी फिल्म ये बनाते हुए नज़र आ रहे हैं और यहाँ से इनके सबसे ज़्यादा सेल्स जनरेट होते हैं।
नेक्स्ट बात करें इनके जो प्रोडक्ट एप्लीकेशन है वो है आपके रिजॉर्ट पाउचेज, या फिर आप देख सकते हैं easy pulling lids, water bag, rice bag, coffee pouch. तो ये सारे फूड प्रोडक्ट के लिए भी यूज़ किए जाते हैं इनके जितने भी प्रोडक्ट रहे हैं। उसके साथ ही पर्सनल केयर की बात करें, हेल्थ एंड हाइजीन में तो हेल्थ केयर प्रोडक्ट पे यूज़ होते हैं, liquid packaging, air freshener, cartoon packaging, mosquito mat या फिर वेट वाइप्स की बात करें, लेबल में भी इनके प्रोडक्ट यूज़ होते हैं, product labels, glass bottles and others. तो 70% इनके जो प्रोडक्ट एप्लीकेशन है वो यहाँ पे आपको यूज़ होते हुए नजर आ रहे हैं पैकेजिंग के अंदर। वहीं जो 30% है वो इंडस्ट्रियल यूसेज के लिए नज़र आते हैं, जैसे कि electrical and electronics, building and construction, countless others. वहीं डिजिटल प्रिंटिंग और थर्मल लेमिनेशन के लिए भी यूज़ किए जाते हैं। यहाँ आप बाकी सारे प्रोडक्ट हर एक सेगमेंट के अंदर आप पढ़ सकते हैं। अदरवाइज इलेक्ट्रिक एंड इलेक्ट्रॉनिक्स की बात करें तो सोलर पैनल बैक शीट के लिए यूज़ होते हैं, बिल्डिंग में आपके पीपी लाइनर, सिंगल लाइनर। वहीं अगर डिजिटल प्रिंटिंग की बात करें, मेडिकल एक्सरे या फिर outdoor sign boards, thermal lamination की बात करें तो यहाँ से कार्ड्स लेमिनेशन या फिर शॉपिंग बैग, तो नंबर्स ऑफ प्रोडक्ट में इनके यूसेज आपको नज़र आ चुके हैं। उसके साथ ही एनालिस्ट के एस्टिमेट की बात करेंगे तो 80% एनालिस्ट आपको यही राय देते हैं कि आप चाहें तो यहाँ से आप बाइंग इनिशिएट कर सकते हैं, आपको फिलहाल बाई करना चाहिए। एंड 20% यही कहते हैं कि आप चाहें तो आप इसको सेल करके निकल सकते हैं। बट आगे बढ़ेंगे और खुद से एनालाइज करेंगे हम लोग कि करना क्या है। डिविडेंड यील्ड की बात करें तो काफ़ी बेहतरीन ये आपको डिविडेंड भी प्रोवाइड कर रहे हैं। सबसे बेहतरीन है 6.52%, जो कि आपको बहुत ही कम नंबर्स कंपनी के रहेंगे जो आपको इस तरीके से डिविडेंड प्रोवाइड करते हैं। ईपीएस की बात करें तो ईपीएस भी आपके काफ़ी बेहतरीन है, 161.93, तो काफ़ी अच्छा खासा इनका स्ट्रॉन्ग ईपीएस भी है। इंडस्ट्री पी और स्टॉक पी में बात करें तो ये आपको फेयरली वैल्यूड के बेसिस पे आपको ये शेयर मिलने वाला है। वहीं साथ ही साथ क्वार्टरली बेसिस के जो रिजल्ट्स हैं वहाँ पे आपको बढ़ोतरी देखने को मिल रहे हैं। सेल्स के नंबर्स पे नज़र डालें तो 1294 करोड़ से 1751 करोड़ का आपको सेल्स जनरेट करती हुई नजर आई है कंपनी इस क्वार्टर में। ऑपरेटिंग प्रॉफिट में भी आपको इसी तरीके के जो नंबर्स हैं वो नज़र आ रहे हैं, काफ़ी स्ट्रॉन्ग। वो आपके 349 करोड़ के आसपास का इन्होंने ऑपरेटिंग प्रॉफिट जनरेट किया है। बीच में आपको सितंबर 21 के जो क्वार्टर रहे हैं वहाँ आपको हल्की सी डिप देखने को मिली है in comparison to June 21। Net profit की बात करेंगे तो नेट प्रॉफिट में 96 करोड़ से ये सीधा आपको 175 करोड़ का जंप लेते हुए नजर आए हैं। तो यहाँ भी आपके जो प्रीवियस जितने भी नेट प्रॉफिट के नंबर्स रहे हैं उससे बट अभी के क्वार्टर में काफ़ी बेहतरीन ये आपको नेट प्रॉफिट नज़र आए हैं। वहीं अगर ईयरली बेसिस के रिजल्ट्स पे बात करें तो बीच में आपको नंबर्स जो हैं वो डिप में नज़र आए थे मार्च 20 के। उसके बाद आपको इस साल के नंबर्स काफ़ी बेहतरीन हैं, 4918 करोड़ के आसपास। ऑपरेटिंग प्रॉफिट की बात करेंगे तो ऑपरेटिंग प्रॉफिट आपको लगातार बढ़ते हुए नजर आए हैं, जहां पे ऑपरेटिंग प्रॉफिट इस साल के रहे हैं 1217, नेट प्रॉफिट में आपको बीच में डिप नजर आए थे मार्च ट्वेंटी में सेम एज सेल्स, तो वहीं आपके नेट प्रॉफिट के जो इस साल के नंबर्स हैं वो हैं 512 और पिछले साल के जो नंबर्स थे वो थे 282। तो कहीं ना कहीं आपको जो क्वार्टरली बेसिस के रिजल्ट्स रहे हैं वो भी आपको अच्छे नज़र आए हैं और ईयरली बेसिस के नंबर्स भी आपको काफ़ी अच्छे नज़र आ रहे हैं अभी तक। उसके साथ ही सेल्स एंड प्रॉफिट ग्रोथ की बात करेंगे परसेंटेज के ऊपर, तो जो आपके सेल्स ग्रोथ परसेंटेज रहे हैं वो आपको हल्की सी उसमें गिरावट देखने को मिली है, बहुत उसमें आपको आप नंबर्स में जंप बिल्कुल नज़र नहीं आया। वहीं प्रॉफिट ग्रोथ परसेंटेज की बात करें तो ये पहले से ही इसमें काफ़ी अच्छा खासा आपको सुधार देखने को मिल रहा था, जहां से 76% टू 97% थ्री इयर्स में, और उसके बाद आपके वन ईयर की बात करें तो अगेन ये 97% पे ही है। तो आपको इसमें कंसिस्टेंसी नज़र आ रही है। वहीं आपके सेल्स जो सेल्स ग्रोथ परसेंटेज रहे थे उनमें आपको धीरे धीरे नंबर्स में थोड़े गिरावट देखने को मिले हैं इस साल के। उसके साथ ही R O E and R O C पे बात करेंगे तो ये आपके काफ़ी स्ट्रॉन्ग नंबर्स हैं R O E and R O C पे, चाहे वो पिछले पाँच साल की बात करें चाहे एक साल की बात करें, लगातार आपको इसमें बढ़ोतरी देखने को मिल रहे हैं। साथ ही इनके ऊपर जो कैश सॉरी जो इनके ऊपर डेट है वो है 161.27 करोड़ के आसपास, बट इनके पास जो कैश अवेलेबल है इन कंपैरिजन टू डेट वो आपको काफ़ी कम नज़र आएंगे, जो कि है ओनली 41.37 करोड़ के लगभग। शेयर होल्डिंग पैटर्न्स पे बात करें तो most of the holdings promoters ने रखे हैं, वहीं आपके पब्लिक के पास ओनली 35% की होल्डिंग है। वहीं आपके एफ I Is जो है 9% की होल्डिंग्स के साथ नज़र आ रहे हैं और डी I Is के पास ओनली 5% की होल्डिंग देखने को मिलेगी। प्रमोटर्स प्लेजिंग की बात करें तो कोई तरह की कहीं प्लेजिंग हमें नज़र नहीं आ रही है। अब इस डी I Is के अंदर भी देखते हैं कि कौन से म्यूचुअल फंड इसमें इन्वेस्टमेंट करते हुए नजर आ रहे हैं। बाकी अगर आपको वीडियो यहाँ तक अच्छा लगा है प्लीज़ इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर करें, क्योंकि काफ़ी एफर्ट लगते हैं आप सभी के लिए इस तरीके से डेटा लेके आना और इन सबको प्रेजेंट करना। तो इन केस आपको थोड़ा सा भी लगता हो कि हमने काफ़ी मेहनत की है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर किए बिना बिल्कुल भी आगे ना बढ़े। और हाँ, अगर चैनल पे आप नए हैं चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लें। चलिए अब बात करें अगर यहाँ से तो ये रहे आपके सिर्फ एक म्यूचुअल फंड इन्वेस्टमेंट करते हुए दिख रहे हैं, which is Nippon India small cap fund direct growth, only one percent के आसपास का यहाँ पे आपको जो इन्वेस्टमेंट है वो नज़र आया है। बात करेंगे अब सीधा चार्ट के ऊपर। चार्ट के ऊपर आप ये देख सकते हैं आपको अपने टेन वीक ईएमए से भी काफ़ी ऊपर आपको ये सस्टेन करता हुआ नज़र आ रहा है। यहाँ पे आपको थोड़ी सी एक प्रॉफिट बुकिंग दिखाई दे सकती है आने वाले हफ्तों में, अदरवाइज आप वैसे देखेंगे तो इसमें आपको कभी बड़ी गिरावट देखने को बिल्कुल भी नहीं मिली है। जिस तरीके से ये शेयर आपको एक तरफा एक रैली में आपको चलता हुआ नजर आता है हर बार की तरह, तो थोड़ा सा प्राइस करेक्शन हो और ये अपने एटलीस्ट जो टेन वीक है वहाँ तक भी आ जाए तो आपके लिए काफ़ी बेहतरीन यहाँ से भी मौका निकल के आ सकता है, क्योंकि थोड़ा सा ये प्राइस जो है वो आपके ओवर वैल्यूड शायद हो चुका है। वहीं अगर वन वीक वन डे के टाइम फ्रेम पे बात करें तो यहाँ से थोड़ा सा तो आपको ऊपर नज़र आ ही रहा है, थोड़ा सा इसमें प्रॉफिट बुकिंग दिखाई दे, जैसे कि आपके 2260 के प्राइस पे 100 पॉइंट का भी यहाँ पे अगर करेक्शन होता है तो आपके लिए यहाँ पे बेहतरीन मौका निकल के आ सकता है। अदरवाइज ये शेयर हर टाइम हर बार आपको इसी तरीके से एक तरफा रैली के साथ चलते हुए दिखाई देती है, जिसका रीज़न है कि आपको इतने काफ़ी बेहतरीन रिटर्न आपके हर एक टाइम फ्रेम में आपको मिले हैं। तो काफ़ी अच्छा खासा मुनाफा इनके शेयर होल्डर्स ने ऑलरेडी बनाया है और अगर आपको भी बनाना है तो आप चाहें तो आप इसमें अपने हिसाब से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। बाकी हाँ, खुद से रिसर्च और एनालिसिस करना बिल्कुल भी ना भूलें। अपने शेयर होल्डर सॉरी अपने जो फाइनेंशियल एडवाइज़र हैं उनसे भी कनेक्ट करना बिल्कुल भी ना भूलें, बिकॉज आप कहीं पैसे लगाने जा रहे हैं तो ये आपके पैसे हैं, तो आपसे अच्छा डिसीज़न कोई और नहीं ले सकता है। बाकी हमने वीडियो में हर कुछ समझाने की कोशिश की है, कुछ रहता है या फिर फिर भी आपको कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अपनी क्वेरीज डाल सकते हैं। कोशिश करेंगे जल्द से जल्द आपको रिवर्ट बैक करने की। चले मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द, तब तक के लिए thank you and take care.